हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। मैं हूं Pushpa pushpa real vlog channel में आप सभी फ्रेंड्स का बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप लोग? मैं आशा करती हूं मेरे सभी फ्रेंड्स अच्छे होंगे। मैं भी ठीक हूं। और आज है संडे, तो आप सभी को हैप्पी संडे। लाइट जला रही थी मैं कमरों में, जब फुल लाइट हो ना तब वीडियो अच्छी बनती है। तो सभी को हैप्पी संडे। और काहे का हैप्पी संडे, बहुत ज़्यादा ही काम हो जाते हैं। और <laughs> जैसे कि आप सबको पता है कि मैं तो आ, अब अब जाके जो है ब्लैंकेट और कंबल वगैरह धो रही हूँ। तो बस आज संडे है तो आज घर में हस्बैंड भी हैं, तो आज दो दो कंबल एक साथ धुलने वाले हैं, क्योंकि फिर अकेले तो मेरा बहुत मुश्किल हो जाएगा। एक अभी धोया था मैंने तो वीडियो आप लोगों तक जा चुका है, और एक अब दो अब मैं धो लूँगी। तो फाइनली मुझे कंबल और ब्लैंकेट वाला काम जो है आज क्लियर कर लेना है, क्योंकि फिर टाइम नहीं मिलेगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करती हूँ। और आज संडे की ब्लॉग में देखती हूँ क्या क्या दिखा पाती हूँ मैं। <laughs> क्लीनिंग तो ज़रूर होगी। अभी मॉर्निंग के करीबन बज रहे हैं आठ, और सिर्फ और सिर्फ चाय नाश्ता हमारा हुआ है। और ये देखिए बेड की हालत, ये देखिए बेदू अभी सो रही थी यहाँ पर, तो बस ये ऐसे ही पड़ा हुआ है। तो बस अब मैं इस कमरे से ही जो है क्लीनिंग की शुरुआत करती हूँ। फटाफट जो घर की क्लीनिंग है करके फिर कंबल धोएंगे। तो बेड से ही मैंने शुरुआत करी है क्लीनिंग की। और अभी हम ना हल्के वाले ब्लैंकेट, जैसे कि आप देख रहे हो मेरे बेड पे पड़े हुए हैं, हम ओढ़ते हैं। और क्योंकि ठंड लगती है रात के टाइम, हल्की ठंड लगती है, फ़ैन ऑन करके सोते हैं तो। और अभी तो फ़िलहाल तो ऐसा मौसम कहीं कहीं है कि कंबल ओढ़ना पड़ रहे हल्के पतले, बाकी तो अच्छे खासी गर्मी स्टार्ट हो गई है। बहुत से जगह तो कूलर भी स्टार्ट हो गए होंगे, पर अभी तक मेरा कूलर स्टार्ट नहीं किया हमने, ऊपर रखा हुआ है, वो उतारा भी नहीं है, पंखे से ही काम चल रहा है। और बस ब्लैंकेट हमको ओढ़ने पड़ रहे हैं, मौसम अच्छा है यहाँ पे। तो बस यहाँ पे जितना भी सामान था बेड पे सब हटा दिया मैंने। बेदू के कपड़े थे, ब्लैंकेट वगैरह थे, वो सब मैंने फोल्ड करके हटा दिए। और चदरा जो है मैं यही बिछाऊंगी क्योंकि गंदा नहीं है। और बेड का सिराना अच्छे से साफ़ कर दिया है। और उसके बाद देखिए बेड को मैं अब टाइट कर रही हूँ। और बस आज की का जो ब्लॉग है वो क्लीन क्लीनिंग ही है। आज के ब्लॉग में क्लीनिंग ही मैं बस शूट कर पाई थी, उसके बाद नहीं शूट कर पाई थी। तो जितना भी हो सका है मैंने शेयर किया है। वीडियो पसंद आए तो फ्रेंड फ्रेंड्स प्लीज़ लाइक कीजिएगा। और चैनल पर यदि आप मेरे फर्स्ट टाइम आते तो मेरी बार बार आप सबसे रिक्वेस्ट होती है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, मेरे वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर भी करें फ्रेंड्स, ताकि मेरे सब्सक्राइबर बढ़ें। प्लीज़ मेरी हेल्प कीजिए। बहुत मेहनत लगती है वीडियो तैयार करने में, अपलोड करने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है। और आजकल देखिए कितनी ज़्यादा बारीक सी धूल आती है घर में। संडे की जो क्लीनिंग होती है वो अच्छे से डीप क्लीनिंग होती है टाइम देकर, तो सच में बहुत धूल डस्टिंग निकल रही है आजकल, तो बहुत ज़्यादा ही निकल रही है। तो देखिए फाइनली मेरा दोनों कमरों का किचन का झाड़ू लग गया है। अब मैं बाहर आँगन का झाड़ू लगाऊँगी, उसके बाद मैं आ गई हूँ। झाड़ू मेरा हो गया है, डस्टिंग झाड़ू का काम हो गया है, किचन में आ गई हूँ, थोड़ा सा जो है दही जमाऊँगी, क्योंकि गर्मियाँ तो स्टार्ट हो गई है और अब दूध तो नहीं पिया जाता है, दही तो हो तो हम खा भी सकते हैं। तो अब आपसे तो मैं बस अप्रैल स्टार्ट होते होते फिर मैं दही जमाना शुरू कर देती हूँ। तो बस वही है, आज मैं दही जमा रही हूँ। दूध गर्म हो चुका था और दही जमा दी है और दही जमाने के बाद बेदू को खिला पिला दिया है। बेदू को सुबह के टाइम रस पीस मिल्क में डाल के और ऐसे मैं खिला देती हूँ। सेरोलक्स तो वो बिल्कुल पसंद नहीं करती है, दो साल की होने वाली है वो, हो चुकी है मतलब दो चार दिन ही और कम होंगे इसके। तो ये दो साल कंप्लीट है तो बस ये सेरोलक्स नहीं पसंद करती है उतना तो मैं कोशिश भी नहीं करती हूँ जितना ज़्यादा अब ये हमारे जैसी चीज़ें खाए तो ज़्यादा अच्छा है। तो बस इसीलिए अब सुबह इसको मिल्क के साथ में शेर रस पीस दे देती हूँ। तो बेदी को खिलाने पिलाने के बाद और हमने भी थोड़ा सा, मैंने भी, हस्बैंड ने भी मिल्क के साथ रस पीस ही खाए और उसके बाद अभी लग गई हूँ मैं किचन के जो थोड़े बहुत चाय नाश्ते के बर्तन थे वो धुले मैंने और ये आटे का मेरी बाल्टी है। तो मेरा आटा जब भी ख़त्म होता है ना तो फ्रेंड्स मैं फिर दोबारा जब तक बाल्टी धोती नहीं हूँ, जब तक मैं नहीं भरती हूँ। तो आटा मैंने मंगा रखा है, लेकिन अभी मैंने भरा नहीं है क्योंकि बाल्टी मुझे वॉश करनी थी, साफ़ करनी थी। और ये छोटे छोटे मोटे काम ना मैं संडे में ही निकालती हूँ ताकि हस्बैंड हो तो थोड़ी सी मदद भी मिल जाए, नहीं तो अकेले ना बेदू करने नहीं देती है मुझे, बहुत परेशान करती है वो। तो बस आज वो अभी तो खेल रही है अपने पापा जी के साथ और मैं लगी हूँ अपने किचन की क्लीनिंग के काम में। तो यहाँ देखिए फाइनली बाल्टी भी धुल गई मेरी, अब ये सूख जाएगी तो शाम को मैं इसमें आटा भर दूँगी। तो इस तरीके से आटा कभी कोई मांगने वाला आ गया तो देना हो, इसलिए मैं इन सब चीज़ों का विशेष ध्यान रखती हूँ, आटा जूठा ना हो और साफ़ सुथरे से भरती हूँ तो फिर मैं दे भी देती हूँ उसी में से और पूजा पाठ के लिए तो मैं अलग से रखती हूँ। तो यहाँ देखिए पूरा काउंटर भी डीप क्लीन कर दिया मैंने और आटा भी देखा अभी आपने रखा हुआ है, तो जब बाल्टी सूखेगी तब भरेंगे। तो क्लीनिंग का काम हो गया, पोछा रह रहा है तो पोछे से पहले देखिए ब्लैंकेट धुलाई लग गई है। तो हस्बैंड फाइनली मेरे देखिए जो है धो रहे हैं। इस तरीके से पैरों से मचा मचा के धोने से ये मैंने सुबह ही फुला दिया था, करीबन साढ़े पाँच बजे फुला। तो ये अच्छे से फूल गया था और सारा मैल बहुत गंदगी निकली और मैं सच बताऊँ तो ये ब्लैंकेट ना दो साल से धुला नहीं है, पिछली सर्दियों भी नहीं धुला था और इस बार हम धो रहे हैं। तो फाइनली ये मतलब दो सर्दियाँ निकालने के बाद से जो है धुल रहा है, बहुत ज़्यादा गंदा हो गया था। बेदू बहुत छोटी थी तो इन सब चीज़ों के लिए मेरे को टाइम ही नहीं मिलता था और फ्रेंड्स पहले ये सारे काम मैं अकेली करती थी और टाइम देखिए कितना बदल गया। जब से बेदू पैदा हुई है तब से फिर अब हस्बैंड ही मेरे इस तरीके के वज़न वाले काम करते हैं, मैं नहीं कर सकती हूँ अकेले वज़न वाले काम क्योंकि मेरा हो रखा है सी सेक्शन, वैदू सी सेक्शन से ही हुई थी तो इसलिए वज़न उठाने से अब मुझे भी डर लगता है। उठाने को तो उठा लूँ, फिर कुछ हो जाए तो फिर वो दिक्कत हमारी ही हो जाए। बस तो बस फ्रेंड्स हस्बैंड मेरी काफ़ी मदद करते हैं जब से बेदू हुई है।
तो यहाँ देखिए फाइनली बेदू भी उतर के आ गई है और ये लास्ट वाला कंबल हमने भिगोया ही, ज़्यादा गंदा नहीं है क्योंकि इसे मैंने अभी सर्दियों में भी धोया था। तो बस इसको तो ज़्यादा धोने में टाइम नहीं लगेगा और बेदू उसी में मतलब जैसे बच्चे देखते हैं ना वैसे ही करते हैं। तो बस उसने देखा ना ऐसे धो रहे हैं हम लोग तो वैसे ही उसने थोड़ा सा उसमें कूदा फाना, उसके बाद उसे नहला धुला दिया, मैं भी नहा धो ली हूँ। और नहा धोने के बाद थोड़े से कपड़े थे वो धोए, पोछा लगाया। करीबन बज रहे हैं साढ़े ग्यारह और देखिए मैं छत पर आई हुई हूँ कपड़े लेकर, मैंने सुखा भी दिए हैं कपड़े, दोनों कंबल भी सुखा दिए मैंने, ये देखिए। और अब इतना अच्छा धूप है ना आजकल की मतलब अप्रैल का महीना आप समझ सकते हो कितने कड़क वाली धूप है तो ये शाम तक ही धुल सॉरी सूख जाएँगे और कपड़े तो अभी एक आधे घंटे में ही सूख जाएँगे। और यहाँ देखिए पीछे का हमारा व्यू कितना खूबसूरत है। पूरे खेत हैं ये, गेहूँ कट चुके हैं तो खुला खुला सा लग रहा है। तो चलिए चलती हूँ, नीचे भी खाना नहीं बनाया, खाना बनाऊँगी और वीडियो को अब एंड करती हूँ। मिलती हूँ अच्छे से वीडियो के साथ।